भगवान विष्णु बेसिकली एक श्राप की वजह से दशावतार लेना पड़ा और मृत्यु लोक पे आना पड़ा, कभी किसी क्रिएचर के रूप में पर कभी किसी, किसी क्रिएचर के रूप में।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ। हाँ।
बट इसमें भी बड़ी खूबसूरती है। अगर हम, आपने मुझसे अभी ऑफलाइन बताया था कि ये दशावतार ह्यूमन एवोल्यूशन के बारे में बताता है, और वैसे हम लोग इसके बारे में अब बहुत सुन भी चुके हैं, लेकिन अब मैं यहाँ पर कुछ उन बातों को जानना चाहूँगा जो पुराणों में है, जो आपने पढ़ी हैं, कि सबसे पहला अवतार तो मत्स्य अवतार हुआ, जिन्होंने मनु को बचाया, ठीक है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। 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 बिल्कुल। हाँ, हाँ।
इसके बारे में मैं ही थोड़ा कुछ बता देता हूँ, मैंने पढ़ा है।
हाँ, बिल्कुल।
तो बेसिकली जब सृष्टि को शुरुआत करनी हुई थी, एक नया जन्म देना था, तो जैसे हम कहते हैं ना प्रलय आएगी, या इस्लाम में कहा जाता है कयामत आएगी, तो कयामत आने वाली थी या प्रलय आने वाली थी, तो वहाँ पर भगवान ब्रह्मा को जो स्पीसीज थी, और वो स्पीसीज जानवरों की भी थी, पौधों की भी थी, ताकि ये सब आइटम इकट्ठा करके नई चीज़ शुरू कर सकें।
जी, जी। बिल्कुल। कयामत आएगी, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो मनु को उठाया जाता है कि आप वो रा-, उनका नाम था राजा सत्यदेव, तो राजा सत्यदेव को चुना जाता है कि आप नए युग की शुरुआत करेंगे and you are the chosen one basically, और आपको बस प्रलय से पहले इन सारी चीज़ों को उनको लिस्ट दी गई, इकट्ठा करके रख लेना है।
हाँ। बिल्कुल, हाँ। हाँ। right. hmm, hmm, hmm. बिल्कुल, बिल्कुल।
सत्यदेव ने पूछा बट उसके बाद क्या, मैं प्रलय होगी, सुनामी आएगी, मैं कहाँ जाऊँगा?
हाँ।
कहते डोंट वरी, उसका प्रबंध अपने आप हो जाएगा।
हाँ। राइट।
तो सत्यदेव जैसा ब्रह्मा जी कहते हैं वैसा करते हैं। वो अपने एक रूम में सारी चीज़ें, सारी स्पीसीज जितना उनसे हो सकता है वो कलेक्ट कर लेते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसी में वो एक मछली को भी लेकर आते हैं, ठीक है, इतनी छोटी सी मछली होगी जो कि मैंने कथा सुनी है, और वो लेकर उसे पाउंड में रखते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ। हाँ।
अगले दिन वो डबल हो जाती है और बड़ी हो जाती है।
बिल्कुल, हाँ।
फिर वो उसे ले सपोज बाथटब में रखते हैं, वो भी बड़ी हो जाती है।
हाँ। हाँ। <laughs> बिल्कुल।
और फिर कहते हैं यार ये तो बड़ी हो गई, अब तो दम घुट जाएगा। फिर उसे नदी में, नहर में रखते हैं, वहाँ बड़ी हो जाती है।
हाँ, हाँ। हाँ।
फिर नदी में रखते हैं, वहाँ बड़ी हो जाती है।
हाँ, हाँ।
ऐसे कर करके इवेंचुअली वो मत्स्य अवतार थे, जो कि इतना बड़ा स्वरूप ले लेते हैं।
राइट, राइट। हाँ।
जब प्रलय आती है तो वो एक नाव बनाते हैं सत्यदेव, उस पर रखते हैं और इन सारे आइटम्स को लेकर अगले युग की या एक अगली जर्नी की शुरुआत की जाती है।
हाँ। बिल्कुल, हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, कुछ कहते हैं हिमालय तक ले गए थे, लेकिन अलग-अलग उसकी अलग-अलग कथाएं हैं।
हिमालय अलग अलग कथाएं मिलती हैं हमें।
बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ।
तो एक ऐसी मत्स्य अवतार, ये सबसे पहला विष्णु जी का अवतार था।
बिल्कुल, बिल्कुल।
उसके बाद दूसरा अवतार आई गेस कुर्मा अवतार, ठीक है, जो कि समुद्र मंथन की कथा में है।
कूर्म अवतार है, हाँ। मंथन के वक्त आया था।
मोहिनी अवतार में वो है थोड़ा सा, कुछ लोग कहते हैं कि अवतार था, कुछ लोग कहते हैं मतलब दशा अवतार तो था, बट ये दशा अवतार में है कि उसमें नहीं गिना जाता।
<laughs> हाँ, हाँ। हाँ, दश उसमें नहीं गिना जाता। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तीसरे अवतार से अब आपकी बारी, आप बताना शुरू करेंगे, ठीक है।
<laughs> तीसरा तो नरसिंह अवतार है।
ओके
जब तो हिरण्यकश्यप नाम का राक्षस था जिसका बेटा था प्रहलाद।
ओके।
प्रहलाद बहुत भक्ति करता था विष्णु की, तो उसके पिता हमेशा नाराज रहते थे कि हम असुर हैं, हम राक्षस हैं, तुम हमें छोड़ के विष्णु की पूजा कर रहे हो, वो जिसने मेरे बड़े भाई हिरण्याक्षु का मारा था, तो उसका वहां से भी उसका गुस्सा था।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन प्रहलाद की भक्ति का कोई अंत नहीं था, उसे वो हमेशा विष्णु की भक्ति में लीन रहता था।
हम्म।
तो इस हिरण्यकश्यप ने कहा कि अब तुम्हें जिंदा नहीं रखा जाएगा। तो वो जितने उसने प्रयत्न किए उसको मारने की, हर बार वो बचता गया, हर बार विष्णु ने उसकी जान बचाई। तो फाइनली उन्होंने कहा कि अच्छा, अगर तुम इतना मानते हो विष्णु को, बताओ कहाँ है तुम्हारे विष्णु, मुझे तो दिखाई नहीं देते।
प्रहलाद कहते हैं हर जगह है, ये जो पिलर है यहाँ पे मेरे सामने स्तंभ है, इसके अंदर भी विष्णु है। तो बोला अच्छा, तो उन्होंने जो स्तंभ को मारा वो स्तंभ टूटा और वहां से नरसिंह अवतार निकले। अच्छा, हिरण्यकश्यप को एक वरदान दिया था ब्रह्मा ने कि तुम्हारी मृत्यु नहीं हो पाएगी, ना मनुष्य मारेगा तुम्हें, ना तुम्हें कोई जीव जंतु मार सकता है, ना तुम दिन में मर सकते हो, ना रात में मर सकते हो, ना तुम घर के अंदर मर सकते हो, ना घर के बाहर मर सकते हो, और ना तुम्हें कोई मेटल मार सकता है, ना तुम्हें कोई वुड की चीज मार सकती है। तो वो उसने सोचा कि मैं अमर हूँ, जो इतने सारे कंडीशन है ये फुलफिल हो ही नहीं पाएंगी। तो जब नरसिंह उस रूप में आए तो इसी रूप में इसीलिए आए क्योंकि वो आधे इंसान थे और आधे सिंह थे। तो उनका पहला कंडीशन कंप्लीट हो गया। उन्होंने जब उसको मारा तो वो ना दिन था ना रात था, वो था इवनिंग का टाइम, तो वो कंडीशन पूरा हो गया। उन्होंने उसको अपने जांघों पे रख के मारा, तो तब तो वो ना तो धरती थी, ना आकाश था, ना अंदर था, ना बाहर था।
हम्म।
और क्योंकि वो ना मेटल से मरेंगे और ना वुड से मरेंगे, उसने अपने नाखूनों से उसका पेट चीर दिया।
ओ।
तो इस वजह से नरसिंह अवतार बने और उन्होंने उसको मार के प्रहलाद को मुक्ति दिलवाई।
एक एक बड़ी फेमस मूवी आई थी प्रहलाद, बहुत पुराने टाइम की है, भक्त प्रहलाद।
हम्म, भक्त प्रहलाद।
हाँ, उसके बाद नरसिंह अवतार जब हिरण्यकश्यप का वध करते हैं तो इस तरह से गुस्सा करते हैं और उनके मुंह से आग निकल रही है एंड कोई उनको शांत नहीं कर पा रहा है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ,
और इसके बाद की भी एक कथा है जिसमें भगवान शिव आते हैं उनको शांत करने के लिए।
उसकी कथा है, बिल्कुल हाँ, ये बहुत लेसर नोन स्टोरी है कि नरसिंह क्योंकि मार के उनके अंदर इतना इतना क्रोध आ गया था कि वो पूरे ब्रह्मांड में घूमने लगे और हर सृष्टि को वो मतलब थ्रेट बन गए कि अभी कुछ भी कर सकते हैं। उनका गुस्सा शांत नहीं हो रहा था, कैसे शांत किया जाए, और कोई जा नहीं रहा था उनके पास, सबको भय लग रहा था उनके इस स्वरूप से। तो शिवजी को बोला गया कि आप ही शांत कर सकते हैं। तो शिवजी ने एक रूप लिया जिसको हम शरभ नाम से बोला ना, जाना जाता है। शरभ का मतलब होता है बर्ड। तो वो जो बर्ड भी था वो भी एक मैग्निफिसेंट फॉर्म था शिव जी का।
हम्म।
उसके हजारों पंख थे, हजारों उसके आंखें थी और हजारों उसके टैलेंट्स थे जो क्लॉज थे। तो उस रूप में शरभ ने और नरसिम्हा के बीच वॉर छिड़ा जो बहुत देर चलता रहा।
हम्म।
अल्टीमेटली शरभ ने नरसिम्हा को ऊपर तक उठाया और फिर नीचे गिराया। जब वो नीचे गिरा तब उसकी वो जो गुस्सा था वो सारा टूट गया, वो खत्म हुआ और वहां से फिर विष्णु जी को लिबरेशन मिला। तो शरभ और शिव जी और नरसिम्हा और विष्णु जी, ये जो कहानी है ये और एक बहुत इंटरेस्टिंग इक्वेशन है विष्णु जी और शिव जी की, जो पुराने में आपको बहुत मिलेगी।
मतलब ये शिव जी और विष्णु जी फाइट्स करते रहते हैं आपस में।
हाँ, उनका इक्वेशन बहुत बहुत इंटरेस्टिंग है।
मेरे ख्याल से इन, जैसे आपने कहा ना कि शिव जी विष्णु जी फाइट करते हैं, आगे भी कहानियाँ आप या कथाएं आप हमें सुनाएंगे।
जी जी।
इसके पीछे भी बहुत बड़ा मैसेज है, ठीक है, कि जब भगवान वर ले रहे हैं कोई अवतार तो वो भगवान नहीं भी हैं और हैं भी, ठीक है।
हम्म हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
अदरवाइज क्रोध इतना कि भगवान कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है।
हाँ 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 हाँ
इसी यही श्राप का कारण है गेस कि मृत्यु लोक का असर है, यही दुख है, यही पीड़ा है, ठीक है, जो कि भगवान होते हुए भी उनको शायद यहाँ पर झेलनी पड़ रही है।
हाँ। <laughs> यही पीड़ा है, सही बात। बिल्कुल बिल्कुल।